Question number 53, interferon gamma release assay is used for the diagnosis of. तो सीधे आंसर पे चलते हैं। तो डायग्नोसिस ऑफ ट्यूबरकुलोसिस। तो ट्यूबरकुलोसिस के तीन टेस्ट होते हैं। पहला होता है मॉन्टूक टेस्ट, एकदम यूनिवर्सल है, सबको पता है। मॉन्टूक्स टेस्ट एक साइंटिस्ट के नाम पे रखा गया है। तो इसमें क्या करते हैं, पाँच यूनिट का एक वॉयल होता है, इंजेक्शन होता है, that is purified protein derivative PPD, उसे लगाते हैं point one M L, point one M L intradermal लगाते हैं। इंट्राडर्मल का मतलब एकदम बहुत स्किन के सुपरफिशियल लगाते हैं। तो जब उसे इंजेक्ट करते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा फफोला जैसा आता है, फफोला जैसे ही जैसे लगता है कि जल गया है हाथ, हाथ कहीं पे जलने के बाद थोड़ा सा फफोला आ जाता है, तो उस तरीके से हो जाएगा। फिर उसको सर्कल कर देते हैं, जैसे कि सेंसिटिविटी टेस्ट करते हैं। सेंसिटिविटी टेस्ट करते हैं तो थोड़ा सा फूल जाता है, फिर उसको सर्कल कर देते हैं कि यहाँ पे कोई चिनचिनाहट से नहीं हो रही ना क्लिनिक पे, इस तरीके से पूछते हैं। तो इसी तरीके से इंट्राडर्मल पीपीडी लगाते हैं, जो कि पाँच यूनिट का एक वॉयल आता है, और point one M L insulin syringe से लगाते हैं, जिससे कि इंसुलिन लगाई जाती है, और फिर उसको वहाँ पे ऐसे सर्कल कर देते हैं। अब उसको 48 से बहत्तर घंटे बाद मरीज को बुलाते हैं और वो लीजन देखते हैं। अगर ये लीजन ज़ीरो से पाँच एम एम तक रहता है तो यानी कि मतलब इतना ही है, मतलब बिल्कुल भी बढ़ा नहीं है। ज़ीरो से पाँच एम एम का मतलब कि इस लीजन में कोई इंक्रीज़, एरिया इंक्रीज़ तो नहीं हुआ है। अगर पाँच एम एम तक बढ़ा है या नहीं बढ़ा है तो उसे नेगेटिव कहते हैं, और छः से चौदह एम एम तक हो गया तो उसे पॉजिटिव कहते हैं। छः से चौदह, ज़ीरो टू फाइव, ध्यान देने वाली बात है, ज़ीरो टू फाइव, इन ये इंड्यूरेशंस पूछ सकते हैं, zero to five, sixteen to fourteen and more than fourteen या फिफ्टीन से ज़्यादा तो स्ट्रांगली पॉजिटिव। तो ज़ीरो से पाँच, पाँच हमारे एक हाथ में पाँच उंगलियाँ होती हैं, पाँच, उसके बाद पाँच ख़त्म हुआ छः, छः से लेके चौदह तक, चौदह के बाद आया पंद्रह, पंद्रह के ऊपर अगर बढ़ा है, पंद्रह एम एम से ज़्यादा अगर वो एरिया बढ़ गया है, वो फफोला बढ़ गया है दो से तीन दिन के बाद, तो यानी कि मॉन्टूक्स टेस्ट स्ट्रांगली पॉजिटिव है। और अगर छः से चौदह तक है तो सिर्फ पॉजिटिव है। दूसरा होता है, ये तो हो गया मॉन्टूक्स टेस्ट जो कि स्किन में इंजेक्ट करके हमने कुछ किया। दूसरा होता है ट्रूनेट। अब उसको ट्यूबरकुलोसिस है तो खांसी तो भर भर के आ रही होगी, तो खांसी आ रही तो उसका हमने स्पुटम ले लिया। स्पुटम को हम बफर करते हैं किसी केमिकल से, केमिकल का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, बफर करते हैं उस केमिकल से, उसको बना लिया। अब ट्रूनैट एक मशीन टाइप की है, जैसे कि कोई भी मशीन है, जैसे कि नेबुलाइजेशन में एक मशीन इस्तेमाल होती है तो वो मशीन है, तो उसी तरीके की कोई मशीन है ट्रूनैट, उसमें हमने स्पुटम डाला, ठीक है, तो स्पुटम डाला, एक मशीन है उसमें हमने स्पुटम डाला तो वो बता देगी कि ये पॉजिटिव है मरीज़ या नहीं पॉजिटिव है। तीसरा होता है IGRA, ये भी ब्लड के थ्रू होता है। तो पहला हो गया मॉन्टूक्स टेस्ट, ये इसमें हमने कुछ इंजेक्ट किया। दूसरा हो गया ट्रूनैट, जिसमें कि हमें स्पुटम की ज़रूरत पड़ी, और तीसरा हो गया IGRA, जो कि एक ब्लड टेस्ट है। तो तीन टेस्ट हैं इसके और तीनों अलग अलग टेस्ट हैं। अब IGRA का मतलब क्या है? इंटरफेरॉन गामा रिलीज एसे, मतलब कि बॉडी में इंटरफेरॉन रिलीज हुए हैं। अब, अब IGRA जो है वो लेटेंट, अच्छा हाँ, ये तो मॉन्टूक्स टेस्ट ट्यूबरकुलोसिस बताएगा, ये भी ट्यूबरकुलोसिस बताएगा, लेकिन जो IGRA है वो बताएगा लेटेंट टीबी। लेटेंट टीबी का मतलब है कि सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं, लेकिन फिर भी मरीज टीबी से ग्रसित है, यानी कि अभी बैक्टीरिया का काम करने का मन नहीं है, अभी सो रहा है बॉडी में, लेकिन बॉडी में है, वो कभी भी एक्टिव हो सकता है जब भी उसका मन हो। मन होने का इन the sense है जब उसको फेवरेबल कंडीशन मिली ग्रो करने के लिए, तब वो अपना लक्षण दिखा सकता है, तब मरीज टीबी के लक्षण से ग्रसित हो सकता है। ठीक, तो ये अब यहाँ पे मरीज, यहाँ के यहाँ पे IGRA में मरीज के बॉडी में बैक्टीरिया है, ट्यूबरकुलाई बैक्टीरिया है, लेकिन वो लक्षण नहीं बता रहा है, that is called latent TB, वो कभी भी हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में IGRA कराते हैं। कौन कौन कंडीशन में कराते हैं? कभी कोई सर्जरी हो रही है या मरीज़ कभी किसी मरीज मरीज़ कभी भी एक्सपोज हुआ है या उसको पहले ट्यूबरकुलोसिस हो चुकी है, तो इन सब कंडीशन में IGRA कराते हैं। तो IGRA में इंटरफेरॉन बॉडी में रिलीज़ हो रहे हैं तो उसी को डिटेक्ट कर लेता है ये test, interferon gamma release assay. ये एसे, इस एसे का मतलब होता है टेस्ट और इस एसे का मतलब निबंध होता है। तो ये इंटर बॉडी में इंटरफेरॉन को डिटेक्ट कर लेता है। अब इंटरफेरॉन का काम क्या होता है? इंटरफेरॉन जब बॉडी में आते हैं तो वो मैक्रोफाजेस, किलर सेल्स और न्यूट्रोफिल्स को एक्टिवेट कर देते हैं कि कुछ आ गया है बॉडी में कोई भी एंटीजन, आप उसके लिए अभी काम करना शुरू कर दीजिए आप। तो ये काम होता है इंटरफेरॉन का, तो इसी को डिटेक्ट कर लेता है ये टेस्ट। अब ये टेस्ट काम कैसे करता है? इसके लिए टीबी स्पेसिफिक दो एंटीजन होते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि वो कौन से एंटीजन होते हैं जो IGRA में यूज़ किए जाते हैं। तो वो होते हैं E SAT six and C F P ten. तो ये दो टीबी स्पेसिफिक एंटीजन हैं जो कि इंटरफेरॉन को डिटेक्ट करते हैं। और इस टेस्ट के दो नाम हैं, पहला टी स्पॉट टीबी एंड दूसरा क्वांटिफेरॉन टीबी गोल्ड। अच्छी बात यह है कि दोनों ही टेस्ट में टीबी है, तो अगर इस पर क्वेश्चन पूछा गया तो आराम से बता देंगे। तो TB spot, T spot TB and QuantiFERON, QuantiFERON TB gold, ये लैब में होता है IGRA gold के नाम से। तो ये तीन टेस्ट हो गए। पहला मॉन्टूक्स टेस्ट, जिसमें कि हम point one M L insulin syringe से इंजेक्ट करते हैं इंट्राडर्मल, और मरीज़ को दो से तीन दिन के बाद बुलाते हैं, अड़तालीस से बहत्तर घंटे के बाद बुलाते हैं और उसके देखते हैं कि वो जो फफोला है वो कितना बढ़ गया, उस बेसिस पे देखते हैं। दूसरा हम स्पुटम के बेसिस पे देखते हैं और उस मशीन के और इस प्रोसेस का पूरा नाम है ट्रू नैट। तीसरा हो गया IGRA कि अगर हम तभी भी टीबी देखेंगे, अगर उस मरीज़ को टीबी के लक्षण नहीं है तब भी हम देखेंगे देखेंगे क्योंकि बड़ी घातक बीमारी है, इसलिए टीबी का तो इलाज करना ही करना है और सरकार ने तो फ्री ट्रीटमेंट दे रखे हैं, इसका टेस्ट भी फ्री में होता है सरकारी अस्पतालों में। तो IGRA test है तीसरा, जो कि ब्लड सैंपल लेके होता है और इसमें क्या करते हैं, E SAT S N C F P ten, ये टीबी स्पेसिफिक एंटीजन है जो कि ये डिटेक्ट कर लेते हैं और इसके दो क्या डिटेक्ट कर लेते हैं, इंटरफेरॉन को डिटेक्ट कर लेते हैं। तो ये पता चल जाता है अगर ये पॉजिटिव आया कि हाँ लेटेंट टीबी है, तो फिर उसका उस हिसाब से ट्रीटमेंट करते हैं। और इसके दो टेस्ट के नाम हैं टी स्पॉट, ये एंटीजन्स हैं, ये टेस्ट के नाम हैं जो कि हमें प्रिस्क्रिप्शन पे लिखने होंगे कि ये कराने हैं आपको टेस्ट। ये लैब का काम है, E SAT six and C F P ten. तो ये हो गया ट्यूबरकुलोसिस के बारे में। तो interferon gamma release assay is used for the diagnosis of tuberculosis. Answer number C is the correct. अब दूसरे और भी पढ़ लेते हैं। पहला है एचआईवी। तो एचआईवी के लिए तीन टेस्ट होते हैं, तीन मेन टेस्ट होते हैं एचआईवी के लिए। पहला होता है एंटीबॉडी टेस्ट, जो कि तेईस दिन पे होता है, एलाइजा के नाम से आता है लैब में एंटीबॉडी टेस्ट। अगर आप मरीज कभी भी एक्सपोज हो गया है इस वायरस से, ये वायरस है, ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से थी, तो इस वायरस से अगर मरीज़ एक्सपोज हो गया, उसे लगा कि शायद मैं आज एक्सपोज हुआ हूँ किसी भी तरीके से, तो जाके अगर वो टेस्ट कराएगा तो नहीं पॉजिटिव आएगा। उसको डेवलप करने के लिए, उस वायरस को बॉडी में डेवलप करने के लिए और कुछ एंटीजन एंटीबॉडी, मतलब एंटीजन काम करेगा और एंटीबॉडी डेवलप होंगी, तो उसमें टाइम लगता है। तो पहला होता है एंटीबॉडी टेस्ट, जो कि तेईस दिन पे होता है, एलाइजा के नाम से लैब में होता है। तीसरा होता है, दूसरा होता है एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, दोनों टेस्ट होते हैं, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स टेस्ट होता है। इसमें एंटीजन पी ट्वेंटी फाइव होता है। पहला हो गया एंटीबॉडी, एंटीबॉडी, दूसरा हो गया एंटीबॉडी और एंटीजन कॉम्प्लेक्स टेस्ट। इसमें कौन सा एंटीजन यूज़ करते हैं, that is P twenty four. ये इंपॉर्टेंट ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पी ट्वेंटी फोर होता है और ये पंद्रह दिन पे होता है, पंद्रह से पैंतालीस दिन पे ये पॉजिटिव बताएगा। और तीसरा होता है viral load test. Viral load test ये एक लेमैन लैंग्वेज है, मतलब कि कि बॉडी में अब वायरस आ गया है, वो काफ़ी ग्रो भी कर रहा है, उसने एकदम कॉलोनी बना रखी मल्टी मल्टीप्लिकेट करके, अब उसका डीएनए भी काफ़ी होगा तो वायरल उसी लोड को चेक करने के लिए वायरल लोड टेस्ट होता है। इसे H I V R N A P C R test भी कहते हैं और ये आर एन ए को डिटेक्ट करता है। वायरस में अपना, वायरस का एक अपना आर एन ए होता है तो ये उसी को डिटेक्ट कर लिया that is also called the nucleic acid test. तो पहला हो गया एंटीबॉडी टेस्ट, एकदम नॉर्मल सी बात है। दूसरा हो गया एंटीबॉडी एंटीजन टेस्ट और इसमें पी ट्वेंटी फोर यूज़ होता है एंटीजन। और तीसरा हो गया आरएनए वायरस को हम डिटेक्ट करते हैं, यानी कि वायरल लोड को डिटेक्ट करते हैं। Nucleic acid R RNA एक न्यूक्लिक एसिड है तो न्यूक्लिक एसिड टेस्ट भी इसे कहते हैं। तो this is all about H I V. अब हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस बी के लिए बहुत ही आसान है, H B S A G test होता है। इसमें कुछ भी इतना इम्पॉर्टेंट नहीं, बहुत आसान है। H B S A G, H B S A G test होता है, ये इसका स्क्रीनिंग टेस्ट है। अगर ये पॉजिटिव आ जाता है तो हम एक कन्फर्मेटरी टेस्ट कराते हैं, उसके लिए एलाइजा टेस्ट होता है। तीसरा होता है सिफिलिस। सिफिलिस थोड़ा इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट तो सारे हैं, बस वो कम इम्पॉर्टेंट लगते हैं जो आसानी से याद हो जाते हैं। वो लगता है कि ये कम इम्पॉर्टेंट है, पर इम्पॉर्टेंट तो सब कुछ ही है, कुछ भी पूछ लेते हैं, वहाँ पे कुछ भी याद भी नहीं रहता है। तो सिफिलिस के बारे में देख लें। सिफिलिस को डिटेक्ट करने के लिए दो टेस्ट होते हैं, पहला होता है ट्रिपोनिमल और दूसरा होता है नॉन ट्रिपोनिमल। ट्रिपोनिमल टेस्ट क्या डिटेक्ट करेगा ना, ट्रिपोनिमा पैलिडम, ये एक स्पायरोकीट है, ये ना तो वायरस है ना बैक्टीरिया, एक स्पायरोकीट है, तो ट्रिपोनिमा पैलिडम। तो ट्रिपोनिमल टेस्ट होता है और दूसरा होता है नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट। तो ट्रिपोनिमल टेस्ट में ये आसान बात है ना, ट्रिपोनिमल टेस्ट बहुत सारे होते हैं, T P P A, F T A, A B, M H A T P, ये सब है। तो जिस जितने भी ट्रिपोनिमल टेस्ट हो गए उन सब में टी आएगा, ये बहुत अच्छी बात है। और नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट सिर्फ दो हैं, that is V D R L, हाँ, और आर पी आर, ये दो टेस्ट हैं। तो ट्रिपोनिमल टेस्ट तो एक बार अगर बॉडी, ट्रिपोनिमल टेस्ट में क्या है, अगर एक बार बॉडी स्पायरोस्कीट से इन्फेक्शन हो गया तो ट्रिपोनिमल टेस्ट तो लाइफ लॉन्ग पॉजिटिव आता रहता है। सिफिलिस इतनी जल्दी होता नहीं है इंडिया में, लेकिन फिर भी बहुत ही इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड कंडीशन है, बहुत ख़राब अनहाइजीनिक कंडीशन में रह रहा है तो सिफिलिस हो भी जाता है। तो अगर हो भी गया पाँच दस परसेंट केसेस में तो ट्रीटमेंट तो उनका करेंगे ना। तो दो टेस्ट होते हैं, treponemal and non treponemal test. तो ट्रिपोनिमल टेस्ट अगर एक बार सिफिलिस हो गई तो वो लाइफ लॉन्ग पॉजिटिव आता रहता है, ठीक। नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट नेगेटिव आ जाएगा। ट्रीटमेंट ट्रिपोनिमल टेस्ट आया, फिर नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट आया, दोनों पॉजिटिव आ गए तो मरीज़ को भयंकर बीमारी है, एकदम इलाज कर देना चाहिए। इलाज चलता रहा, दोबारा टेस्ट किया, ट्रिमोनिम ट्रिपोनिमल टेस्ट पॉजिटिव है वो तो आएगा ही, नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट नेगेटिव है तो मरीज़ ठीक हो गया है। अब ये प्रोटोकॉल चलता रहता है, बीच बीच में टेस्ट कराते रहते हैं, नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट और ट्रिपोनिमल टेस्ट दोनों, ठीक है। तो ट्रिपोनिमल टेस्ट के एग्जाम्पल बता दिए, जितने भी एग्जाम्पल होंगे सब में टी आएगा। नॉन ट्रिपोनिमल टेस्ट के दो होते हैं, V D R L and R P R. V D R L और R V D R L का फुल फॉर्म है venereal disease research laboratory test. बड़ा अजीब है, venereal disease, venereal disease research laboratory test. और दूसरा है R P R, that is rapid plasma protein. ये दोनों ही बहुत आसान है। This is all about question number 53, interferon gamma release assay is used for diagnosis of tuberculosis. Hope it's clear. Like and subscribe my channel to boost your preparation.